अठारहवीं Lok Sabha का पहला सत्र कल यानी कि सोमवार से शुरू हो चुका है और कल लोकसभा अध्यक्ष पद के लिए जो आने वाला कल है यानी बुधवार को चुनाव होना है Lok Sabha Speaker का। लेकिन अब तक नाम को लेकर सस्पेंस बरकरार है, किसी का नाम अभी तक सामने नहीं आया है और इसको लेकर जो राजनीतिक गतिविधियां हैं वो भी काफी तेज हो चुकी हैं और खबर है कि BJP ने अपने सहयोगी दलों से सलाह मशवरा शुरू कर दिया है। स्पीकर के चुनाव के लिए उम्मीदवार के नाम का नोटिस देने की जो डेडलाइन है आज दोपहर 12 बजे है। हिमांशु शेखर हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। हिमांशु, यहाँ 12 बजे तक आज नाम तय होना है, किन नामों पर चर्चा चल रही है? ये पद दरअसल इसलिए भी काफी महत्वपूर्ण इस बार और ज्यादा हो जाता है क्योंकि इस बार किसी एक पार्टी को पूर्ण बहुमत नहीं मिला है।
देखिए, निश्चित तौर पर आपने एक महत्वपूर्ण बात कही। जहां तक नामों की चर्चा का सवाल है, ओम बिरला के नाम की चर्चा है राजनीतिक गलियारों में, संसद में कई सांसदों ने उनके नाम का भी जिक्र किया है कि उनके नाम पर विचार चल रहा है। भर्तृहरि महताब जो Pro-Tem Speaker हैं, राधा मोहन सिंह बीजेपी के वरिष्ठ नेता, कई बार सांसद रहे हैं Lok Sabha में बिहार से, डी पुरंदेश्वरी, ये सब नाम है जिनके नाम पर चर्चा है। लेकिन अभी तक जो सलाह मशवरा बीजेपी लीडरशिप की तरफ से किया गया है उसमें कोई एक स्पेसिफिक नाम सामने नहीं आया है। बीजेपी लीडरशिप ये कोशिश कर रही है समझने की कि उनके जो घटक दल हैं वो क्या चाहते हैं, उनकी क्या रणनीति है, क्या सोच है। और दूसरी तरफ जहां इंडिया ब्लॉक का सवाल है, मैंने एन के प्रेमचंद्रन जो आरएसपी पार्लियामेंट्री पार्टी के लीडर हैं Lok Sabha में, उनका एक इंटरव्यू किया है, थोड़ी देर में हम उसको दिखाएंगे दर्शकों को। उन्होंने कहा है कि देखिए, अभी तक सरकार ने विपक्षी दलों के साथ कोई चर्चा नहीं की है कि किसे वो स्पीकर बनाना चाहते हैं, और एक कन्वेंशन है कि बेहतर होगा कि सबकी सहमति से जो स्पीकर हो वो एनडीए का हो और जो डिप्टी स्पीकर हो वो विपक्ष का हो। ये एक पार्लियामेंट्री कन्वेंशन है, ये बात लेफ्ट लीडरशिप की तरफ से कही गई है और वो चाहते हैं कि सरकार इस कन्वेंशन को फॉलो करे। लेकिन अभी तक सरकार ने अपने पत्ते नहीं खोले हैं जया, और इसलिए एक असमंजस की स्थिति है कि स्पीकर कौन होगा, डिप्टी स्पीकर कौन होगा।
हिमांशु, यहाँ क्या ऐसा लग रहा है कि जो स्पीकर हैं, जी, जो स्पीकर हैं वो बीजेपी की ही जो सांसद है वही रह सकते हैं या किसी सहयोगी दल एनडीए के बाकी है वो भी संभावनाएं कुछ ऐसी लग रही हैं?
ये सारे सवाल जो हैं अब महत्वपूर्ण है। लेकिन इंडिया ब्लॉक देखिए, अभी तक जो संकेत हैं उसमें तो बीजेपी के का एक सांसद ही स्पीकर बनेगा, ये तो बात तय है। और आपने देखा होगा कि टीडीपी, जेडीयू जैसी जो महत्वपूर्ण घटक दल हैं, उन्होंने ये समर्थन भी किया है कि बीजेपी जिसको भी स्पीकर बनाएगी वो उसका समर्थन करेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म
एनडीए इस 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 सब्जेक्ट पर, इस सवाल पर एकमत है।
हम्म
लेकिन दूसरी तरफ सवाल ये है कि अभी तक क्योंकि स्पीकर का पद जो है, और जैसा आपने कहा है गठबंधन की सरकार है, इसमें उनकी भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होगी, और ऐसे में विपक्ष के साथ अभी तक सरकार ने कोई बातचीत नहीं की है।
हाँ जी हम्म हम्म
और विपक्ष के जो एन के प्रेमचंद्रन, जैसा मैंने कहा, उन्होंने कहा कि अगर सरकार हमसे बात नहीं करती है तो एक मूड है, कुछ घटक दल हैं विपक्षी खेमे में जो चाहते हैं कि विपक्ष को भी अपना एक उम्मीदवार एनडीए के उम्मीदवार के खिलाफ खड़ा करना होगा अगर सरकार कंसेंसस बनाने की कोशिश नहीं करती है। तो एक काफी दिलचस्प हो गई है, ये सवाल काफी दिलचस्प हो गया है। समय बहुत कम है, 12 बजे तक मोशन मूव करने के लिए नोटिस देना है एनडीए को भी, और मुझे लगता है जैसे ही एनडीए अपने उम्मीदवार पर का नाम फाइनल करेगी उसके बाद ही विपक्ष जो है वो एकजुट होकर इस पर आगे रणनीति बनाएगी। लेकिन अभी तक ऐसा लगता है कि स्पीकर पद के लिए चुनाव होगा।
बिल्कुल, हाँ
जया।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हिमांशु इस पूरे अपडेट के लिए। तो 12 बजे तक का वक्त जो है काफी रोचक भी हो जाता है। देखना होगा कि एनडीए किस नाम को आगे रखती है और क्या उसके खिलाफ विपक्ष भी स्पीकर के लिए अपना कोई उम्मीदवार उतारेगा। बहरहाल ये वक्त बताएगा और कुछ ही वक्त उसमें अब बचा है क्योंकि 12 बजे तक ये नाम तय करना होगा।